Hello friends, welcome back my YouTube channel A S flavour fusion. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ रमज़ान अफ्तारी काले चने की रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं। चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में 10 से 12 घंटे पहले एक कप चने भिगो देंगे, काले चने। ये सॉफ्ट हो जाएंगे। इनको प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे। हाफ स्पून नमक ऐड करेंगे। प्रेशर कुकर की लेड लगाएंगे, दो सीटी लगाएंगे। जब इसका प्रेशर खुद से रिलीज़ हो जाए, इसको ओपन कर देंगे। ये देखिए हमारे चने सॉफ्ट हो चुके हैं। अगर ना हो तो एक सीटी और लगा लें। इनको दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। इसमें आप इसको सेट करना चाहते हो कर सकते हो, थाली प्लेट वगैरह में। मैं इसमें सेट कर रही हूँ प्याली में। चार स्पून भर के काले चने ऐड करेंगे। मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे, इसको बारीक कट करेंगे, ऐड कर देंगे। हाफ स्पून नमक ऐड करेंगे, हाफ स्पून ब्लैक नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। दो से तीन उबले हुए आलू लेंगे, उनको ट्यूब्स में कट करेंगे, ऐड कर देंगे। इनसे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आप ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो, अगर नहीं करना चाहते चलेगा। टू स्पून भर के रेड चटनी ऐड करेंगे। ये इससे बहुत मज़ेदार चटपटे बनकर तैयार होते हैं। डेकोरेट करने के लिए अनार के दाने ऐड करेंगे, अगर आपके पास हो तो ऐड कर सकते हैं। कुछ बारीक कट किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। को चटपटा बनाने के लिए chaat masala ऐड करेंगे हाफ स्पून। अगर आपके पास दाल भुजिया हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए कितना मज़ेदार बहुत चटपटा बनकर तैयार हुआ है। इसको बनाना बहुत ही आसान होता है। फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, यकीनन आप सबको पसंद आने वाला है। गाइस अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।